नमस्कार सारे किसान बंधु, आज फार्मिंग का और एक एपिसोड में सारे किसानों को स्वागत है। तो ये आज देखिए मेरे पीछे ये क्या है, तो ये है Super Napier grass. और ये अपना जो डायरी फार्म है, गोटेरी फार्म है, जो भेड़ बकरी गाय भैंस वो सभी ये चारे को खा सकते हैं और ये उसी के लिए ही इसका फार्मिंग किया जाता है। और अगर आपका डायरी फार्म है या गोटेरी फार्म है तो आप ये घास को ज़रूर लगाएं। और जो भी मैं ज़्यादातर सुनता हूँ कि जो भी किसान भाई डायरी फार्म करते हैं या अपना गोटेरी फार्म करते हैं तो ये काफ़ी सुनने मिलता है कि उनका जो है खर्च नहीं बच पाता है, जो डायरी फार्मिंग से उनको काफ़ी लाभ नहीं हो पाता है। तो उसका कारण ही ये है कि ये घास उनके पास नहीं है। तो ये घास का खेती आप करें तो आपका काफ़ी पैसा बचेगा, क्योंकि जो अपना गाय है उसको ज़्यादातर जो जिसके पास ये घास नहीं है वो उनको कोशिश करते हैं कि उनको ज़्यादातर दाने पे दाना दे के ही उनका बॉडी वेट मेंटेन करे और दूध बढ़ाए। लेकिन जो गाय है उसका जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो दाना के लिए नहीं, वो अपना जो है घास के लिए बना है। और जो आजकल के जो दाने आते हैं उसमें आपको पता होगा कि काफ़ी केमिकल मिला हुआ रहता है, जिससे दूध तो थोड़ा बहुत बढ़ता है लेकिन लॉन्ग टर्म में जाके आपका गाय का सेहत भी ख़राब होता है। तो ये देखिए ये वो घास है, इसको आप नेचुरल अपना फार्मिंग करें और इससे आपका काफ़ी बचत होगा। आपका गाय को परफेक्ट अमाउंट में उसको अपना जो घास मिलेगा, हरा चारा मिलेगा, क्योंकि आपका घास गाय भैंस जो भी बकरी है उनको ज़्यादातर प्यारा होता है हरा घास, तो ये उनको मिलेगा। और इसका खेती भी आप लो कॉस्ट में कर सकते हैं। और इसको कैसे खेती करें मैं आपको बता दूं। तो देखिए ये जो घास देखिए, इसका आप जब रोपाई करेंगे इसका तो सीड्स नहीं आता है। तो ये देखिए ये नोड है, जैसे गन्ना जैसा आपका होता है, ये गन्ने के जैसा अपना घास होता है। तो ये देखिए गन्ने के जैसा इसका नोड्स है। मैं आपको इसका छिलका हटा के दिखा रहा हूँ। देखिए ये भी छोटा है ये पेड़, तो इसका गन्ने के जैसा नोड्स होता है, स्टेम है ये उसका। तो इसका जो गैप है तो ये देखिए आपको यहाँ कटिंग करना पड़ेगा। तो ये हर एक एक आपका जो ये है, ये जो है आँख, इसमें से आँख निकलेगा गन्ने के जैसा, तो इसको आपको रुपाई करना पड़ेगा। तो इसका डिस्टेंस आप कितना रखें, तो इसका डिस्टेंस देखिए मैंने रखा है दो फीट, आप भी दो फीट में इसका डिस्टेंस रख सकते हैं पेड़ के पेड़ से दूरी, और जो लाइन से लाइन की दूरी आप तीन से चार फीट रख सकते हैं। तो इसका ये है कि एक बार अगर आपने इसका रोपाई किया तो ये आपका पंद्रह साल तक जाता है। और इसका एक बार आपने रोपाई करेंगे तो उसमें से एक पेड़ निकलेगा और कुछ ही दिन के बाद वो टिलर दे के आपका पंद्रह से बीस पेड़ उसमें से निकल जाएंगे टिलर दे के। और इसका जब आप कटिंग करेंगे तो अगर आप दो या तीन पेड़ का अगर आप काटेंगे तो आपका एक गाय के लिए तो आराम से ही हो जाएगा। अगर आपने पंद्रह पशु रखे हैं तो आपके लिए कम से कम एक एकड़ का अगर आपने खेती किया है तो आपका पंद्रह एकड़ पंद्रह गाय के लिए आपका आराम से हो जाएगा। और रही और एक बात, कि इसका खेती आप कब करें। तो इसका खेती आप साल में कोई भी टाइम इसका खेती कर सकते हैं, लेकिन इतना है कि आपको इसमें पानी देना पड़ेगा। आपका इरिगेशन फैसिलिटी अच्छा होना चाहिए, क्योंकि ये घास को पानी की ज़रूरत है। लेकिन अगर आप बारिश के मौसम में भी इसका खेती कर रहे हैं तो ऐसे टाइम में करिए जो हाई लैंड है, जो ऊँचा जगह होता है, जैसे मेरा ये ऊँचा जगह है तो ऐसे जगह में आप खेती इसका कर सकते हैं। वो जगह में आप इसका खेती नहीं कर सकते जहाँ धान की खेती होता है, जहाँ पानी जमता है, क्योंकि इसमें पानी नहीं जमना चाहिए। बस इतना है कि जितना भी बरसात हो ये ख़राब नहीं होगा। एक बार अगर आपने इसका रोपाई लेकिन इतना है कि आप धान के खेत में इसका खेती नहीं कर सकते हैं, जो लो लैंड होता है। बस पानी नहीं, पानी जमेगा तब भी कुछ नहीं होगा, लेकिन धान के तरह हर वक्त नहीं जमना चाहिए। और जब ये एक बार बड़ा हो जाता है, जब इसका एक दो कटिंग हो जाता है, उसके बाद जितना भी पानी जमे तब भी ज़्यादा कुछ ख़राब नहीं होता है। और आप इसको एक बार खेती करेंगे और ये आपका 10 से 15 साल तक ये आपका चलेगा, क्योंकि ये जब आप कटिंग करेंगे तो वहाँ से फिर वो नया पत्ता निकलेगा और फिर नया पेड़ निकलेगा। और अगर आपने एक कटिंग किया, जैसे ही गन्ना का कटिंग करने के बाद जैसे वहाँ से पूरा गुच्छा होकर निकलता है, वहाँ से 10-15 गन्ना फिर निकलता है, उसी तरह का इसका भी फार्मिंग है, सेम टू सेम गन्ना जैसा है। लेकिन क्या गन्ने के पत्ते को गाय नहीं खा पाते हैं और ये सिर्फ डिज़ाइन किया गया है ये घास अपने गाय खाने के लिए। और ये देखिए, ये भी आठ से दस फीट तक का है, पूरा मुलायम है। तो ये ज़्यादा से ज़्यादा बड़ा होके बीस फुट तक भी इसका हाइट जाता है, लेकिन आपको उतना तक नहीं रखना है, क्योंकि उसके बाद इसका फूल निकल आएगा और उसका जो स्टेम है वो काफ़ी मजबूत हो जाएगा गन्ना के तरह, जिसको आपका गाय नहीं खा सकते। तो इसको आपको गाय को देना कैसा है मैं आपको बता दूं कि आप इसका नीचे से, पूरा नीचे से आप इसका कटिंग करेंगे, ऊपर से नहीं करेंगे, नीचे से इसका कटिंग होगा पूरा नीचे से। और उसको ले जाके आप अपने मैनुअल जो चाफ कटर मशीन होता है वो कटर मशीन से आप इसका कटिंग कर सकते हैं, या फिर आपका मोटर भी, मोटर वाला आता है, करंट मोटर वाला आता है, डीजल पेट्रोल मोटर वाला आता है। जितना बड़ा आप चाहेंगे उतना बड़ा मशीन आता है। ट्रैक्टर से काटने वाला भी आता है, जो ट्रैक्टर में अपना कनेक्टिंग होके जो कटिंग होता है वो वाला मशीन भी आता है। आप आ, लोग तो मतलब दस गाय से जिसका है वो भी फार्मिंग करते हैं, जिनका 500 गाय भैंस है वो भी फार्मिंग करते हैं। तो इसका फार्मिंग के लिए कोई दिक्कत नहीं है। और ये अगर आपने खेती किया है, जो गाय को आप अगर 10 किलो दाना रोज़ देना पड़ता है, तो अगर आपके पास ये घास है तो आपको वही गाय को 3 किलो दाना देना पड़ेगा। और इसके, इसको आपको ख़रीदना नहीं पड़ेगा। एक बार आपने इसका खेती किया, बस पानी देते रहिए, ये बढ़ता रहेगा और आप काटते रहेंगे। तो इतना कह के हम अपना वीडियो अभी ख़त्म करेंगे। धन्यवाद।